जय हिंद दोस्तों, आप सबका आज की एडिटोरियल डिस्कशन में बहुत बहुत स्वागत है। आज है 23 जुलाई और दोस्तों आज हम दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस में से। हिंदू में आज कुछ ज़्यादा रेलेवेंट आर्टिकल मेरे को नहीं लगा था। तो दोस्तों एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे जो कि डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड है, flood not disaster Indian Express में आया था। तो यहाँ पे रेजिलियंस की बात करी जा रही है, कम्युनिटी रेजिलियंस की बात करी जा रही है। एक केस स्टडी है यहाँ पे असम से रिलेटेड, वो भी हम डिस्कस करेंगे। एलिवेटेड शेल्टर्स के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। और दोस्तों एक आर्टिकल, बड़ा अच्छा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में आया है, मनोज झा जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है राज्यसभा से, उन्होंने यहाँ पे रेलेवेंस की बात करी राज्यसभा की, क्या रोल है राज्यसभा का और कैसे राज्यसभा को और स्ट्रेंथन किया जा सकता है। क्वेश्चन ऑफ द डे आपको एंड ऑफ द वीडियो में देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों we have a Telegram channel, so ladies and gentleman हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है editorials with mains answer writing. Now in order to get access to this channel what you have to do, आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, आपको यहाँ पे ये लिंक दिखेगा, इस लिंक को प्लीज क्लिक करिए और आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का एक्सेस मिल जाएगा। यदि नहीं मिलता तो आपने इस नंबर पे टेलीग्राम की ऐप से मैसेज करना है और आपको हमारे द्वारा ऐड कर दिया जाएगा। नंबर क्या है, six two eight zero one double three one double seven. और दोस्तों फीचर्स क्या है हमारे इस Telegram Group में, ये फ्री ऑफ कॉस्ट initiative है ऑफकोर्स। यहाँ पे देखिए बेस्ट आंसर जो है ना वो आपके साथ रोज शेयर किया जाएगा, पिन भी करा जाएगा टेलीग्राम के ग्रुप में शाम को छः बजे। और एक नया फीचर है मॉडल आंसर का, ये भी शाम को छः बजे टेलीग्राम के ग्रुप में पिन करा जाएगा। नाउ बेस्ट आंसर जो कि क्वेश्चन हमने पूछा था नंदिनी जी का है। Nandini very well done, once again Nandini का आंसर बेस्ट आंसर में आया है। अभी कुछ दिन पहले भी नंदिनी का आंसर अच्छा था। नाउ यहाँ पे बात करी गई थी कि क्या ज़रूरत है एक संतुलन बना के रखने के लिए between the right to surveillance of the state of the executive and the right to privacy जो कि सिटीजन्स की है। तो काफ़ी अच्छा उन्होंने यहाँ पे आंसर लिखा है। तो पहले तो यहाँ पे कि सरकार का जो राइट टू सर्वेलेंस है वो क्यों है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स इन्होंने यहाँ पे कोट करी कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या क्या यहाँ पे बातें बोली हैं जिसके चलते सरकार को परमिशन मिली है कि वो सर्वेलेंस कर सकता है। ज़रूरी भी क्यों है सरकार को सर्वेलेंस करना, बिकॉज देखिए इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, एक्सटर्नल सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं। बात जब नेशनल इंटरेस्ट की आती है तो ऑब्वियसली सर्वेलेंस करनी ज़रूरी भी है। और यहाँ पे सिटीजन्स राइट टू प्रिवेसी की बात आती है तो यहाँ पर उन्होंने सिटीजन्स की राइट टू प्रिवेसी एसेंशियल क्यों है, कैसे उनकी प्रिवेसी वायलेट हो सकती है बाय दिस एग्जीक्यूटिव ओवररीच अगर तो सर्वेलेंस की पावर्स का मिसयूज करा जाए। और अंत में वे फॉरवर्ड भी इन्होंने बड़ा अच्छा दिया है, तो आप इस आंसर को पढ़ सकते हैं दोस्तों। और साथ में नंदिनी मॉडल आंसर को एक कोई मॉडल आंसर को भी एक बार आप जरूर नजर डालना एंड देखना और क्या क्या डायमेंशंस मॉडल आंसर में भी डिस्कस्ड हैं। चलिए सो दोस्तों आर्टिकल शुरू करेंगे, flood not disaster, written by Nirmalya Chaudhary. Now देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे बात पैंडेमिक के दौरान करी थी मोदी जी ने कि हर एक क्राइसिस को अपॉर्चुनिटी में बदलने के लिए। ये बात सही भी है, है ना, कोई क्राइसिस हो, अब देखिए पैंडेमिक के चलते भी क्राइसिस था, सबके लिए बहुत बड़ा क्राइसिस था, लेकिन एक अपॉर्चुनिटी भी थी। अब अगर हम डिजिटाइजेशन की बात करें तो बहुत ज़्यादा हमारी जो एसेंशियल सर्विसेज हैं वो डिजिटाइज्ड भी हो चुकी हैं, ठीक है। Education was digitised, health services were digitised.
बहरहाल अब हम फ्लड्स की बात करें तो देखिए फ्लड्स तो एक रियलिटी है, हर साल फ्लड्स आते रहेंगे, अब इसमें तो कोई दो राहें नहीं है। हम कोशिश कर सकते हैं बचने के लिए कि फ्लड से कैसे बचा जा सकता है, लेकिन हम कहें कि बिल्कुल फ्लड्स को प्रिवेंट कर देंगे ये तो पॉसिबल नहीं है, या कहें कि हम बिल्कुल ज़ीरो डिजास्टर रिस्क कर लेंगे वो भी पॉसिबल नहीं है। डिजास्टर रिस्क को मिनिमाइज किया, मिनिमाइज किया जा सकता है, कंप्लीटली एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो देखिए जो फ्लड्स हैं आज के टाइम पे, चाहे हम इंडिया की बात करें, चाहे हम यूरोप की बात करें, चाहे किसी भी कॉन्टिनेंट किसी भी देश की बात करें, they are triggered by extreme weather events. लेकिन ये डिजास्टर में क्यों कन्वर्ट होते हैं? Because of man made factors. देखिए अब आज के टाइम पे श-, अब उत्तराखंड की ही बात कर लें, है ना, वहाँ पे इकोलॉजिकली फ्रेजाइल एरिया है। हम नॉर्थ ईस्ट की बात करें, वहाँ पे भी काफ़ी देखिए इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन वहाँ पे माना जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी वहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन की बात करें, वहाँ पे बिल्डिंग्स बन रही हैं, वहाँ पे शॉप्स बन रहे हैं, वहाँ पे होटल्स बन रहे हैं, ठीक है। अब थोड़ी सी ज़मीन है और उसके ऊपर थोड़ी सी ज़मीन के ऊपर इतना सारा लैंड इंक्रोचमेंट जिसको हम कहते हैं, इतनी सारी चीज़ें बनाई जा रही हैं, तो डेफिनेटली जब बारिश आएगी तो पानी जब इकट्ठा होगा तो फ्लड तो आएगा ही आएगा, है ना। तो ये मैन मेड फैक्टर्स हैं। अब यहाँ पे करा क्या जाए, अगर, अगर हमको रिस्क को मिनिमाइज करना है तो देखिए डैम्स बनाना, एम्बैंकमेंट्स बनाना वो एक बात है, लेकिन इस आर्टिकल में बात ये एम्फसाइज करी गई है कि देखिए डैम्स बनाने से और एम्बैंकमेंट्स बनाने से तो फ्लड्स की प्रॉब्लम और एग्रीवेट हो रही है, लेकिन यहाँ पे फोकस किस पे होना चाहिए? फोकस होना चाहिए कि जो बहुत सारे ऐसे डायमेंशंस हैं वल्नरेबिलिटी के, वो अगर हम उसको प्रायोरिटाइज कर सकें रादर देन कि हम डैम्स बनाएं या एम्बैंकमेंट्स बनाएं, ठीक है, या कोई किसी किस्म का स्ट्रक्चरल इंटरवेंशन करें, तो जो लोग वल्नरेबल हैं उनको कैसे एड्रेस किया जा सकता है। लोग हैं, ठीक है, उनकी कैटल है, उनकी ज़मीनें हैं, उनकी फसल है, उसके ऊपर कैसे प्रायोरिटाइज किया जा सकता है ताकि उसका कम से कम नुकसान हो। Because देखिए दोस्तों, जब फ्लड्स आते हैं ज़्यादातर नुकसान, सबसे मैक्सिमम नुकसान किसको देखना पड़ता है? खास करके रूरल एरियाज में लोगों को देखना पड़ता है, ठीक है, उनकी फसल खराब होती है, उनके जानवर मारे जाते हैं, ठीक है। अब रिस्क मैनेजमेंट की बात करते हैं तो रिस्क मैनेजमेंट सिर्फ एक वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के द्वारा नहीं करा जा सकता, तो यहाँ पे कन्वर्जेंस की ज़रूरत है, है ना, मल्टीपल डिपार्टमेंट्स को यहाँ पे सिनर्जी दिखाने की ज़रूरत है। तो चाहे वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट हो, एजुकेशन हो, हेल्थ डिपार्टमेंट हो। अब पिछले हम आठ साल से स्वच्छ भारत के बारे में देख रहे हैं, तो एक वॉर फुटिंग पे, है ना, एक वॉर फुटिंग के स्वच्छ भारत ने डेमोन्स्ट्रेट करा है the efficacy of working in a mission mode. तो inter ministerial coordination, inter departmental coordination और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन भी हमने स्वच्छ भारत में देखा है। उसी तरह से यदि हमको फ्लड्स की समस्या से भी अगर लड़ना है तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जन भागीदारी तो काम आएगी आएगी। कम्युनिटीज़ को देखिए, अब यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आर्टिकल में कॉलमनिस्ट ने कही है कि अगर वॉर फुटिंग पे हमने चलना है और इसको मिशन मोड में लेके चलना है रिस्क मैनेजमेंट को फ्लड्स के चलते, तो हमको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि जो लोग हैं वो देखो फ्लड्स में तो उनको रहना ही पड़ेगा, फ्लड्स की तो प्रॉब्लम आती रहेगी, लेकिन उनको जीना भी पड़ेगा। डिस्पाइट द प्रॉब्लम्स के फ्लड्स आ रहे हैं कि वो फिर भी रेजिलिएंटली वहाँ पे लिव कर रहे हैं, रेजिलिएंटली अपना काम कर रहे हैं, ताकि उनके ऊपर कम से कम ठेस पहुंचे, ताकि उनकी जो रूरल इकोनॉमी है उस पर कम से कम ठेस पहुंचे, वो बहुत ज़रूरी है।
तो यहाँ पे कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, जन भागीदारी और कम्युनिटी रेजिलियंस की बात होती है। रेजिलियंस यानी कि रीबाउंड करना, है ना, अपनी क्षमता बढ़ाना, अपनी कैपेसिटी और बढ़ाना कि चलो ठीक है कि अभी क्राइसिस आया है, कोई बात नहीं, हम फिर से अपने आप को रीबाउंड कर लेंगे, है ना। जापान में हम देखते हैं, देखिए जापान में 2011 में न्यूक्लियर डिजास्टर हुआ था, लेकिन फिर भी लोगों ने रिबाउंड किया, है ना। तो रेजिलियंस की बात आ जाती है, कितना कुछ सीखने को है जापानीज सोसाइटी से भी। नाउ अब अगर कम्युनिटी लेवल की बात करें, there must be a strong desire in contributing towards resilience building. तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल, यहाँ पे अगर असम की बात करें, अभी आपको पता ही होगा रिसेंटली असम में भी बहुत भयंकर फ्लड्स आए थे, 22 से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो इम्पैक्टेड रहे थे फ्लड से। अब हर एक जो गांव है असम में, this should have access to elevated shelters, ठीक है, यानी कि जो अगर हम बात करें घरों को थोड़ा ऊपर रेस करना, ठीक है। अब एलिवेटेड शेल्टर्स की यहाँ पे बात आ रही है, तो यहाँ पे बात करते हैं धेमाजी की। धेमाजी जो कि एक डिस्ट्रिक्ट है असम में, ये one of the worst flood affected districts है ऑफ असम। और यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट लेसन हैं सीखने के लिए। धेमाजी जो है ये फुटहिल्स ऑफ हिमालयस में है। अब अगर ब्रह्मपुत्रा की बात करें, ब्रह्मपुत्र और उसकी ट्रिब्यूटरीज की बात करें, तो देखिए ये जो पहाड़ियां हैं अरुणाचल प्रदेश की, वहां से बहती हुई जब असम, क्योंकि असम डाउनस्ट्रीम में आ जाता है ब्रह्मपुत्रा की, जब असम में आता है, जब ब्रह्म, जब ब्रह्मपुत्र रिवर असम में जब आता है, अब प्रॉब्लम क्या है कि ब्रह्मपुत्रा का जो कोर्स है, जो डायरेक्शन है, वो फ्रीक्वेंटली बदला जा रहा है, ठीक है। और जिस तरह से हम बारिश के पैटर्न्स में भी चेंजेस देख रहे हैं, है ना, अब स्पेशली जब हैवी रेनफॉल होती है अपस्ट्रीम, तो ब्रह्मपुत्रा का जो कोर्स है वो और ज़्यादा बदल जाता है। इसके करके जो डाउनस्ट्रीम जो स्टेट्स हैं उनके लिए बहुत प्रॉब्लम आती है, फ्लड्स आते हैं। और इसके चलते क्योंकि ब्रह्मपुत्रा का कोर्स चेंज हो रहा है because of the changing rainfall pattern, अब इसके चलते वोलेटिलिटी भी बहुत बढ़ रही है। तो बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे लोगों को रेजिलियंस दिखाना, क्योंकि ये प्रॉब्लम आती रहेगी, हर साल असम में फ्लड्स आएंगे, असम हो, केरल हो, या अगर हम नॉर्थ ईस्ट मानसून की जब बात करते हैं, रिट्रीटिंग मानसून की जब बात करते हैं, सर्दियों में जब तमिलनाडु में भी बारिशें आती हैं, तो ये तो प्रॉब्लम्स आती रहेगी, लेकिन लोगों को रहना पड़ेगा, है ना, लोगों को सीखना पड़ेगा और जीना पड़ेगा इस, इस समस्या के साथ। अब एलिवेटेड शेल्टर्स में क्या होता है, तकरीबन सारे जो घर हैं they are raised above the ground, ताकि वो अपने आप को, लोग अपने आप को बचा सके, अपनी फसल को बचा सके, अपनी कैटल को बचा सके जब ऐसे फ्लड्स आते हैं। तो यहाँ पे विलेज डिजास्टर रिस्पॉन्स कमिटीज़ बनाई गई हैं। देखिए दोस्तों, ये बातें ना इस आर्टिकल में मेंशन नहीं थी, मैंने किसी और आर्टिकल में से ये बातें पढ़ के इसमें यहाँ पे मेंशन करी हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा वैल्यू एडिशन का यहाँ पे टॉपिक बन जाता है एलिवेटेड शेल्टर्स का। तो यहाँ पे विलेज डिजास्टर रिस्पॉन्स कमिटीज़ की बात करें, उनको फॉर्म किया गया है, ठीक है। ये फर्स्ट रिस्पॉन्डर की तरह एक्ट करते हैं जब कोई ऐसी गंभीर समस्या आकर करती है। अब किसानों ने भी क्या करना शुरू करा है, किसानों ने भी अब बजाय कि वो चावल की खेती करें, है ना, खारिफ कल-, खारिफ कल्टीवेशन करें, पैडी कल्टीवेशन करें, बेग your pardon, तो जो किसान है वो अब सब्जियों की खेती कर रहे हैं, जैसे आलू है, टमाटर है, ठीक है, बैंगन की सब्जी की बात करें, ठीक है, मटर की बात करें। अब वो अपनी फसल, because देखिए अगर हम पैडी कल्टीवेशन की बात करते हैं तो फ्लड्स के चलते उनकी पैडी को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, इस करके वो अपना कल्टीवेशन पैटर्न भी चेंज कर रहे हैं। चलिए एक बात अच्छी ये भी है कि अगर पैडी कल्टीवेशन से वो सब्जियों की खेती कर रहे हैं, एक तो ज़्यादा रिनमरेटिव भी है और दूसरी बात पानी की भी क-, बचत रहती है, पानी की इतनी वेस्टेज नहीं होती है।
और देखिए जब फ्लड्स आते हैं तो बच्चों, देखिए अब स्कूल, अब बच्चे स्कूल नहीं जा सकते हैं, है ना, बच्चों की जो एजुकेशन है उस पर इम्पैक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे रूरल वॉलंटियर्स कमेटी बनाई गई है जो कि नॉन प्रॉफिट एंटिटीज़ की तरह काम करती हैं, खास करके धेमाजी और मजुली डिस्ट्रिक्ट्स में असम में। तो ये इंश्योर करते हैं कि बच्चों की जो पढ़ाई है वो इम्पैक्टेड ना हो, इफेक्ट ना हो जब ऐसी प्रॉब्लम फ्लड्स की आती है। देखिए क्लाइमेट साइंटिस्ट कहते हैं कि भाई ये तो देखिए अब जो इस तरह के जो इंटेंस और एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हैं आने वाले टाइम में और बढ़ेंगे। अभी आप देख रहे हैं यूरोप की बात करें कितनी गर्मी है यूरोप में, स्पेन में, पुर्तगाल में 47, 48 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर्स देखने को मिल रहे हैं। फॉरेस्ट फायर्स का कंसेप्ट हम देख रहे हैं यूरोप में। तो ये तो आने वाले समय में प्रॉब्लम बढ़ेगी। अब टेक्नोलॉजी की अगर हम बात करें तो ठीक है, वार्निंग सिस्टम्स को इंस्टॉल कर सकते हैं, वार्निंग सिस्टम अब टेक्नोलॉजी के चलते हैं हमारे पास वार्निंग सिस्टम्स हैं, लेकिन ये वार्निंग सिस्टम्स और ये टेक्नोलॉजी भी ना किसी काम की नहीं है जब तक ये इसकी जो रीच है रिमोट गांव तक ना हो सके, गांव-गांव तक जब इसकी पहुंच, जब तक इसकी पेनिट्रेशन ना हो सके। तो अब यहाँ पे एक और बात करेगी, जो कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस हैं खास करके जो कि काम करते हैं N R, N R L M scheme के चलते, यानी कि नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के चलते, यानी कि ये जो स्कीम है N R, N R L M, ये फोकस करता है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के ऊपर, स्वरोजगार के ऊपर। ठीक है, अब जो कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि मदद करते हैं लोगों की ताकि वो अपने आप को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के टुवर्ड्स ओरिएंट कर सकें, तो यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि ट्रेनिंग इस तरह के कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस में जो डिजास्टर मैनेजमेंट की है वो ट्रेनिंग भी यहाँ पे इस इंस्टीट्यूशंस में दी जाए, खास करके जो बहुत ज़्यादा डिजास्टर प्रोन एरियाज हैं। Now dealing with the flood risk is eventually a management problem. तो लड़ा जा सकता है, लेकिन यहाँ पे मैनेजमेंट स्किल्स होना बहुत ज़रूरी है। और जब मैनेजमेंट स्किल्स की बात आती है ना, तो यहाँ पे डेडिकेटेड और ट्रेन्ड प्रोफेशनल्स की ज़रूरत है जो कि फ्लड रिस्क को मैनेज कर सकते हैं और रेजिलियंस को बढ़ाने में, रेजिलियंस को बढ़ाने में कम्युनिटी के अंदर और ज़्यादा योगदान दे सकते हैं। और ये जो डेडिकेटेड प्रोफेशनल जो होंगे ये मदद कर सकते हैं जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिजास्टर मैनेजमेंट एजेंसी होती है। ठीक है, तो ये बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है राज्य सरकारों के लिए भी, खास करके जो कि खास करके वो राज्य जहाँ पे फ्लड्स बहुत फ्रीक्वेंटली आते हैं, राज्य सरकारें हों या फिलांथ्रोपिक ऑर्गेनाइजेशंस हों, है ना, जो मनी डोनेट करते हैं, एनजीओज की बात करें या अकेडमिक इंस्टीट्यूट्स की बात करें, ये इकट्ठे होकर डेवलप कर सकते हैं ऐसे डेडिकेटेड और ट्रेंड प्रोफेशनल्स जो कि फ्लड रिस्क मैनेजमेंट में काफ़ी काम आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जो आज का लास्ट एडिटोरियल है वो यहाँ पे मनोज कुमार झा जी ने लिखा है, अपर हाउस एंड आंसर। यहाँ पे रोल की, रोल ऑफ राज्यसभा की बात करी जा रही है। आमतौर पे देखिए राज्यसभा को लेकर ना ये कहा जाता है कि अरे राज्यसभा में तो वो लोग जाते हैं जो बहुत पढ़े लिखे होते हैं, है ना, जिनमें क्षमता नहीं होती कि वो इलेक्शन जीत सकें, ठीक है, या वो वोट गार्नर कर सके, तो राज्यसभा तो पढ़े लिखे लोगों के लिए बना हुआ है, अपर हाउस की जैसे हम बात करते हैं। लेकिन यहाँ पे राज्यसभा को कैसे यूटिलाइज किया जा सकता है? अब पहले तो राज्यसभा की बात करें, जो जेनेसिस है राज्यसभा का, देखिए हमने हिस्ट्री पढ़ी है, मॉडर्न हिस्ट्री में हमने मॉन्टेग क्लेम्सफोर्ड रिपोर्ट पढ़ा होगा 1918 का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, ठीक है। अब इसके चलते डायआर्की इंट्रोड्यूस करा गया था, बाई कैमरलिज्म इंट्रोड्यूस करा गया था, है ना। तो जो सेकंड फेडरल चैम्बर है of the council of states वो कहाँ से आता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से आता है।
अब इसकी जो रेलेवेंस है राज्यसभा की, इसको डिबेट करा गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जुलाई 28 1947 को, है ना। जब अग-, जब फाउंडिंग फादर्स ऑफ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो उसको लेके काफ़ी तब बातचीत करी गई थी, काफ़ी बहस करी गई थी कि राज्यसभा का होना ज़रूरी है भी कि नहीं। अब उस डिबेट के दौरान कुछ लोगों ने ये कहा कि देखिए राज्यसभा का होने का कोई फ़ायदा नहीं है, राज्यसभा को स्थापित करने का कोई हमको रेलेवेंस नहीं मिलेगा कि ऑलरेडी लोकसभा है, लोअर हाउस है, तो उसके ऊपर एक और हाउस बनाएंगे तो अननेसेसरी उससे लॉ मेकिंग जो है प्रोसेस वो डिले होगा। लेकिन फिर कुछ लोगों ने ये कह के भी काउंटर किया कि भाई देखिए जो राज्यसभा है वो एक तरह से चेक्स एंड बैलेंसेस की तरह काम करेगा, वहां पे एक एलिमेंट ऑफ सोब्राइटी इंट्रोड्यूस करेगा और जो क्वालिटी ऑफ डिस्कशन है, क्वालिटी ऑफ डिबेट है, तो राज्यसभा उसको भी इन्हांस करेगा। अब देखिए जो रोल और रेलेवेंस है राज्यसभा का वो लाई करता है not only in the consideration of representation, because जैसे कि हम जानते हैं राज्यसभा किसको रिप्रेजेंट करता है, स्टेट्स को रिप्रेजेंट करता है, काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहते हैं। लेकिन क्वालिटी ऑफ डिस्कशन की भी यहाँ पे बात आती है। देखिए खास करके दोस्तों बहुत ज़रूरी है बात को समझना, खास करके आज के टाइम पे जब ऑपोजिशन ही नहीं है, ऑपोजिशन बहुत रेलेवेंट भी नहीं है, एक तो ऑपोजिशन है नहीं और कोई स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन भी नहीं है, तो अक्सर देखिए अब देखिए राज्यसभा में चलो कुछ भी हो, राज्यसभा में अगर कोई ऐसे, अ, अगर ओपोनेंट, अगर ओपोनेंट पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं, जो एमपीज हैं, अगर वो प्रेजेंट भी हैं तो किसी किस्म का जो प्रेशर है वो तो एटलीस्ट बना के रख सकते हैं ना सरकार के ऊपर, ठीक है। अब देखिए राज्यसभा में भी बिल्स इंट्रोड्यूस हो सकते हैं, राज्यसभा में अमेंडमेंट्स भी इंट्रोड्यूस हो सकती हैं, है ना। तो चेक्स एंड बैलेंसेस की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है। अब राज्यसभा इंश्योर करता है हेल्दी बायकैमरलिज्म, ठीक है। अब लोकसभा में कोई प्रस्ताव आया, लोकसभा में कोई रूल अगर बिल कोई पा-, अगर वहां पे पास करा गया है तो वो राज्यसभा में भी जाता है। ऐसे तो लोकसभा में बिल इंट्रोड्यूस करके वहीं पे फाइनल तो नहीं हो जाता है ना। अब राज्यसभा में भी जाएगा, राज्यसभा में लोग अपने व्यूज़ देंगे, ठीक है, अपने व्यूज़ प्रकट करेंगे, हो सकता है उनको वो प्रस्ताव पसंद आए या ना पसंद आए, वो कुछ बेटर सजेशंस भी दे सकते हैं उस बिल को लेके, वो वापस लोकसभा में जाएगा। तो कहीं ना कहीं एक हेल्दी बायकैमरलिज्म प्रमोट होता है, ठीक है, एक सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी प्रमोट होती है to the law making process. और साथ में वैसे तो देखिए लोकसभा में तो डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब राज्यसभा में तो इनडायरेक्ट इलेक्शंस हैं, बिकॉज यहाँ पे राज्यसभा के जो मेंबर हैं उसको कौन इलेक्ट करता है, वो इलेक्ट किए जाते हैं by the MLAs of the state legislative assemblies. तो एक इनडायरेक्ट इलेक्शन का जो एलिमेंट है वो भी हमारे पार्लियामेंट्री सिस्टम में बना रहता है, ठीक है। तो राज्यसभा एक तरह से एक ब्रिज की तरह काम करता है राज्यों के बीच में, लोगों के बीच में और सांसद के बीच में, ठीक है। और ये राज्यसभा का होना क्या है, जो डीसेंट्रलाइजेशन के प्रिंसिपल्स हैं उसको स्ट्रेंथन करता है, है ना। हम कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात करते हैं, पिछले आठ सालों में हमने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात कितनी बार सुनी है। तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को और स्ट्रेंथन करता है और स्टेट्स को एक इंडिपेंडेंट वॉइस भी मिलती है। अब रेलेवेंस ऑफ राज्यसभा की बात करें तो देखिए कोई भी बिल अगर लोकसभा, देखिए बिल लोकसभा में भी अनलेस ऑब्वियसली मनी बिल है वो राज्यसभा में नहीं इंट्रोड्यूस हो सकता, लेकिन कोई और बिल है, ऑर्डिनरी बिल है, अब वो किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकता है। अब उसके मेरिट्स और डीमेरिट्स को स्टडी हर एक हाउस करता है, राज्यसभा भी कर सकता है। अब अगर कोई बिल राज्यसभा के पास आया है तो जो भी उसमें कोई आ, कमी पेशी है या मेंबर्स को उसमें कोई प्रॉब्लम लगती है तो वो अपनी रेजिस्टेंस दिखा सकते हैं, अपनी वॉइस रेज कर सकते हैं, डिसेंट कर सकते हैं, है ना। डिसेंट एक बहुत एसेंशियल पार्ट है डेमोक्रेसी का।
ठीक है, इवन if अगर लो-, अगर लोकसभा डोमिनेट करता है as the primary stakeholder in the law making process, लेकिन फिर भी राज्यसभा का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। ठीक है, जो डेलिब्रेशन, जो यहाँ पे डेलिब्रेशन करी जाती है, डिस्कशन करी जाती है, जो बिल के मेरिट्स और डीमेरिट्स को स्टडी किया जाता है, तो वो बहुत क्रूशियल है चेक्स एंड बैलेंसेस बना के रखने के लिए। तो अगर हम डीमेरिट्स की बात करें राज्यसभा की, देखिए अब जो, अ, अब ऑब्वियसली यहाँ पे लोकसभा के पास पावर है मनी बिल को इंट्रोड्यूस करने की, है ना, स्पीकर तय करता है कि कौन सा बिल मनी बिल है या नहीं है। ठीक है, लेकिन बाकी सारे जो बिल्स हैं अपार्ट फ्रॉम मनी बिल्स, वहाँ पे देखिए बैलेंस एग्जिस्ट करता है in the power between the Lok Sabha and also the Rajya Sabha. अब एक और बात है कि जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं करी जा सकती है। नो कॉन्फिडेंस मोशन सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस करी जाती है। उसके अलावा एक और यहाँ पे ड्रॉबैक क्या है राज्यसभा का, कि राज्यसभा का बहुत लिमिटेड रोल रहता है in the functioning of the public account committee. और because देखिए अब राज्यसभा का कोई रोल नहीं है एस्टिमेट कमेटी में, पब्लिक अकाउंट कमेटी में जैसे कि आप जानते हैं पंद्रह एमपीज होते हैं लोकसभा के, सात एमपीज होते हैं राज्यसभा के। तो थोड़ी सी यहाँ पे additional information public account committee के बारे में। अब अगेन ये थोड़ी वैल्यू एडिशन है इस आर्टिकल में, ये चीज़ उसमें मेंशन नहीं थी, बट I am sure आपने पीएसी के बारे पॉलिटी में भी पढ़ा होगा, है ना, लक्ष्मीकांत में पढ़ा होगा आपने। पीएसी में पंद्रह लोग, पंद्रह जो एमपीज होते हैं लोकसभा के होते हैं, सात एमपीज रहते हैं राज्यसभा के। ठीक है, अब इसको क्यों, अ, कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है? For the purpose of auditing, जो भी सरकार का खर्चा रहता है, है ना, यानी कि जो भी पार्लियामेंट, जब बजट सेशन होता है, पार्लियामेंट जो भी बजट अप्रूव करता है मिनिस्ट्रीज के लिए, सरकार के लिए, तो ये पीएसी का रोल क्या है, ये ऑडिट करना कि भी जो मिनिस्ट्रीज हैं, सरकार क्या वो खर्चा ठीक तरीके से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, जो मनी एलोकेट करा गया था मिनिस्ट्रीज को, क्या मिनिस्ट्रीज वो खर्चा ठीक तरह से निभा रहे कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है ना, अब अगर, और अब आपको ये भी पता होगा, अगर आपने सीएजी का चैप्टर पढ़ा है लक्ष्मीकांत में, तो वहाँ पे एक बड़ी एक लाइन वहाँ पे आती है कि जो सीएजी है, है ना, अ, तो CAG acts as a friend, philosopher and guide to the public account committee, PAC. तो ये जो कमेटी है PAC along with the estimate committee and the committee on public undertaking, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल स्टैंडिंग कमेटीज हैं। और इसका मेन काम क्या है? इसका मेन काम है is to ascertain whether the money granted by the parliament, क्या ये स्पेंड करी गई है सरकार से within the scope of the demand या नहीं करी गई है। और दोस्तों पीएसी ऑडिट रिपोर्ट को भी एग्जामिन करता है। सीएजी द्वारा जो ऑडिट रिपोर्ट जब टेबल करी जाती है पार्लियामेंट में, तो पीएसी उसके बाद उस रिपोर्ट को स्टडी भी करता है, एग्जामिन भी करता है। Now case for empowering the Rajya Sabha. तो बहुत टाइम से इस बात को लेकर आर्ग्यूमेंट रहा है कि भाई अगर मैटर्स हैं related to finance, fiscal federalism, economic reforms, है ना, स्टेट्स को और से देने के लिए तमाम तमाम जो मुद्दे हैं, कंसर्न्स हैं राज्यों के, ठीक है, उनको उस, उसके बारे और गौर से सुनने के लिए तो राज्यसभा का रोल को और स्ट्रेंथन करना चाहिए। और देखिए वैसे भी अब यहाँ पे व्यूज जो दे रहे हैं कॉलमनिस्ट मनोज झा जी, वो ये कह रहे हैं कि लोकसभा के जो एमपीज हैं वो तो वैसे भी बिजी रहते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, लोगों को अटेंड करने में, इलेक्शन प्रोसेस में, हर छः महीने बाद कोई ना कोई इलेक्शन रहता है, ठीक है, तो इस करके जो ज़्यादा रोल है राज्यसभा का उसको स्ट्रेंथन कर दिया जाए तो उससे कोऑपरेटिव और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा, है ना। और अगर इन डेप्थ डिस्कशन हो राज्यसभा में जो कि तमाम मुद्दे हैं राज्यों के, जो भी ऐसे कंसर्न्स हैं राज्यों के, तो शायद उससे राज्यों का भी फायदा हो सकता है अगर ऐसे तमाम मुद्दों की डिस्कशन राज्यसभा पे हो।
अब कुछ स्पेशल पावर्स की बात करें राज्यसभा की, तो राज्यसभा जैसे कि आप जानते हैं राज्यसभा के पास एबिलिटी है to create a new all India services धारा 312 के चलते, लेकिन वो जो रेजोल्यूशन अगर पास करी जाती है राज्यसभा के द्वारा, that should be supported and voted by 2/3 of the members of Rajya Sabha, तभी जो है न्यू ऑल इंडिया सर्विस बनाई जा सकती है अंडर आर्टिकल 312। दूसरा, Rajya Sabha exercise the power to make laws. अगर देखिए, अगर कोई भी ऐसा इशू है, अगर कोई issue raise to national importance है, तो कोई ऐसा सब्जेक्ट चाहे वो स्टेट लिस्ट के अंदर इंक्लूडेड हो, तो राज्यसभा के पास वो पावर है कि उसके ऊपर कोई भी कानून अंडर आर्टिकल 249 राज्यसभा बना सकता है। और तीसरी बात, अगर हम बात करें नेशनल इमरजेंसी की, प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी की three fifty, article three fifty two, three fifty two के चलते, या हम बात करें प्रेसिडेंट रूल की आर्टिकल 356 के चलते, या अगर हम बात करें फाइनेंशियल इमरजेंसी की आर्टिकल 360 के चलते, तो राज्यसभा अप्रूव कर सकता है प्रोक्लेमेशन अंडर these three articles अगर तो लोकसभा डिसॉल्व हो चुका है। नाउ वर्ड ऑफ कॉशन की बात करें, अब अक्सर क्या होता है ना कि अक्सर पॉलिटिकल पार्टीज यूज करती है राज्यसभा को, ठीक है, अपने खास लोगों को वहां पे एंट्री देने के लिए जो कि लोकसभा के इलेक्शन नहीं जीत पाए हैं, है ना। अब इस तरह का भाईचारा, इस तरह का फेवरेटिज्म तो नहीं होना चाहिए राज्यसभा में, ठीक है। राज्यसभा में इस तरह के लोगों को अकोमोडेट नहीं करना चाहिए, ठीक है। इंस्टेड पार्टीज को उस तरह के कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करना चाहिए जो कि राज्यसभा में काफ़ी सब्सटेंस लेके आ सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे राज्यसभा को कहा जाता है कि भी पढ़े लिखे लोग यहाँ पे आते हैं, इंटेलेक्चुअल लोग आते हैं, तो हर एक पार्टी में ऐसे पढ़े लिखे लोग और इंटेलेक्चुअल लोग होते हैं, तो उस तरह के लोगों को इंकरेज करना, राज्यसभा में लेके आना, वो ज़्यादा फायदेमंद रह सकता है। अब नॉमिनेशन की बात आती है, ठीक है, एमिनेंट लोगों को, चाहे वो आर्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो, ठीक है, तो ये भी एक टेस्टामेंट है of the original intention of the founding fathers of the constitution कि जो होराइजन्स हैं राज्यसभा के, उसको कैसे इलेक्टोरल कैलकुलेशंस के बियॉन्ड रखा जा सकता है, है ना। अब फॉर एग्जांपल जैसे हरभजन सिंह हैं, अभी वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट राज्यसभा से वो नॉमिनेट करे गए थे, ठीक है, पंजाब सरकार के द्वारा। तो ऐसे और भी बहुत सारे लोग हैं, जावेद अख्तर थे पहले, है ना, वो आर्ट से रिलेटेड हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको मौका नहीं मिलता कि वो इलेक्शंस में खड़ा हो सके, ठीक है, या वोट जीत सके, या मास पॉपुलैरिटी लेके आ सके। लेकिन अगर उनको नॉमिनेट किया जाता है, चाहे वो क्रिकेटर हो, चाहे वो हॉकी के प्लेयर हो, चाहे वो कोई बॉलीवुड एक्टर हो, चाहे वो कोई लिरिसिस्ट हो, तो इससे क्या होता है, सोसाइटी और डेमोक्रेटिक रहती है, पार्टिसिपेटरी रहती है, वो अपनी कॉन्ट्रीब्यूशन दिखा सकते हैं सोसाइटी के टुवर्ड्स, क्या क्या उनकी, देखिए जो उनके कंसर्न्स हैं, कैसे वो सोसाइटी को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, कैसे वो सोसाइटी की सहायता कर सकते हैं, लोगों के मुद्दों को वहाँ पे उठा सकते हैं। तो इससे सोसाइटी को और इलेक्टोरेट दोनों को ही फायदा है। सो कंक्लूजन में दोस्तों, बहुत क्रूशियल रोल राज्यसभा का है, कंटिन्यूटी जो प्रोवाइड करती है इंडियन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को, because Rajya Sabha permanent house of parliament है। लोकसभा तो देखिए दोस्तों जो है पाँच साल में डिसॉल्व हो जाता है, लेकिन Rajya Sabha is not subject to dissolution, ठीक है। तो इस करके राज्यसभा जो है can act as a very crucial instrument to provide in providing compelling insights. तो डेफिनेटली यहाँ पे अंत में जो लाइन कंक्लूड करेगी वो ये कह रहे हैं कि राज्यसभा की जरूरत है ताकि हम स्टेट्स के कंसर्न्स को और स्टेट्स के राइट्स को भी हम अच्छी तरह से सेफगार्ड कर सकें।
तो क्वेश्चन ऑफ द डे क्या बनता है? Discuss the case for strengthening the role of Rajya Sabha in a parliamentary democracy. बहुत ईजी क्वेश्चन है, 150 वर्ड्स में आपने लिखना है। और दोस्तों जाने से पहले जैसे हमारी एडवर्टाइजमेंट रहती है तो वैसे दोस्तों आपको पता होगा कि Sleepy Classes ऑफलाइन बैचेस शुरू कर रहे हैं। इनफैक्ट मंडे से हमारी फर्स्ट क्लास है। तो यदि दोस्तों आपने अगर अभी नहीं इनरोल किया ऑफलाइन बैचेस में, यदि आप इच्छुक हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं हमारे ऑफलाइन कोर्सेज में पार्टिसिपेट करने के लिए, ऑफलाइन बैच में जुड़ने के लिए, तो आप हमारे Toll-Free नंबर पे कॉल करके हमारे ऑफलाइन बैच में जुड़ सकते हैं। और अगर मैं फ़ीस की बात करूं, आपके सामने हमारे ऑफलाइन बैच की फ़ीस भी है, ये एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी है। और साथ के साथ ऑनलाइन लाइव क्लासेस भी रहेंगी, प्री रिकॉर्डेड क्लासेस भी रहेंगी, ऑनलाइन लाइव क्लासेस भी रहेंगी और ऑफलाइन क्लासेस भी रहेंगी। तो यदि आपने इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेनी है तो हमारे Toll-Free नंबर पर कॉल करके इसके बारे और असिस्टेंस ले सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही रहेगा। कल छुट्टी करते हैं और मिलते हैं मंडे को और चर्चा के साथ। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। थैंक यू एंड जय हिंद।